Hi guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, जब भी हम भाप में पापड़ बनाते हैं तो हमें जो है ना कटोरी या फिर प्लेट की ज़रूरत होती है, लेकिन आज हम लोग साबूदाने का पापड़ भाप में बनाएंगे और बिना कटोरी प्लेट के। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने घर पे इस तरीके से पापड़ बना करके ट्राई ज़रूर करिएगा। तो इस पापड़ को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कप साबूदाना। तो ये कच्चा साबूदाना है, इसे हमें जो है भिगाना है। तो आप जितना पापड़ बना रहे हैं उस हिसाब से साबूदाना ले लीजिए और उसके बाद इसे भिगा करके चार से पाँच घंटे या फिर रात भर के लिए रख दीजिए। जब साबूदाना भीग जाएगा ना, अच्छी तरह से फूल जाएगा। और ध्यान रखिएगा कि पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, साबूदाना खिला खिला सा होना चाहिए। उसके बाद फिर हम लोग इसमें ऐड कर देते हैं जीरा एक चम्मच। अगर आप जीरा की जगह पे अजवाइन वगैरह का फ्लेवर पसंद करते हैं तो वो डाल सकते हैं। साथ में एक चम्मच नमक ऐड करेंगे। दोनों चीज़ को अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं और उसके बाद फिर हम लोग पापड़ को बनाना शुरू करेंगे। तो मैं यहाँ पर इडली के सांचे में पापड़ बनाने वाली हूँ। तो इडली के सांचे में थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे ताकि पापड़ जो है ना हमारा आराम से निकल जाए। उसके बाद सारे सांचे में जो है एक एक चम्मच हम लोग साबूदाना डालेंगे और बढ़िया से फैला देंगे कुछ इस तरीके से। तो एकदम नॉर्मल फैलाएंगे, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है ना तो फिर निकलता नहीं है बाहर जल्दी से। तो सारे इडली के सांचे में इसी तरीके से हम लोग जो है साबूदाना को फैला लेंगे। उसके बाद फिर पकाने के लिए चलेंगे। तो ये मैंने बर्तन लिया हुआ है इडली वाला डब्बा और इसमें एक कप पानी डाल देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम करेंगे और उसके बाद जो है हम लोग सारे इडली के सांचे जो है रख देंगे। तो इस तरीके से आराम से उठा करके आप रख दीजिए। आप इस तरीके से इडली के सांचे में पापड़ बनाते हो ना, बहुत जल्दी से बनता है और एक बार में काफ़ी सारे पापड़ भी बन जाता है। कैप लगा करके एक से डेढ़ मिनट छोड़ दीजिए। एक से डेढ़ मिनट में आपका पापड़ अच्छी तरह से पक जाएगा। तो लगभग डेढ़ मिनट का टाइम हो रहा है, आइए चेक कर लेते हैं हम लोग। तो आप देख पा रहे हो यहाँ पर कैप उठाने के बाद कि साबूदाना काफ़ी ज़्यादा पक चुका है, कलर चेंज हो गया है। तो अब हम लोग गैस का फ्लेम लो कर देते हैं और सारे जो सांचे हैं ना वो निकाल करके बाहर रख देते हैं। तो बाहर निकाल के रखने के बाद जो है ना थोड़ी देर आप इसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए, लगभग एक से डेढ़ मिनट तक। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा ना तो फिर निकालने में हमें प्रॉब्लम नहीं होगी और गर्म भी नहीं लगेगा। तो इस तरीके से आप आराम से निकाल सकते हो। तो ये देखिए लगभग हो गया है डेढ़ मिनट का टाइम। अब एक कलछी लिया है मैंने और कलछी में थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे ताकि कलछी में चिपके नहीं पपड़, और आराम से जो है कलछी को नीचे डिप करेंगे और इस तरीके से निकाल लेंगे। ये पापड़ निकालने का बहुत ही सिंपल तरीका है, आप आराम से निकाल पाते हैं। तो इसी तरीके से सारे पापड़ को हमें निकालना है। आप किसी छोटे चम्मच का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप हाथ से निकालते हैं ना तो आपको हल्का सा गर्म भी लग सकता है और पापड़ टूट जाते हैं। तो आप जब भी बनाएं इस पापड़ को तो अपने इस तरीके से कलछी से निकालिए, बिल्कुल भी पापड़ टूटेगा नहीं और बहुत जल्दी बनेगा।
तो एक बार में मैंने यहाँ पर इतना पापड़ बना लिया है। सोलह पापड़ एक बार में बने हुए हैं, क्योंकि जो मेरा इडली का सांचा था वो सोलह था, तो सोलह पापड़ बना है। इसी तरीके से बाकी का पापड़ भी मैं बना लेती हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको भी ये रेसिपी जो है बहुत पसंद आई होगी। आप अपने घर पे ट्राई ज़रूर करेंगे इस रेसिपी को, ओके। तो चलिए अब मैं आप लोगों को जो है दूसरे दिन जब पापड़ सूख गया है तो दिखाती हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके से सूख गया है। हमने यहाँ पर जीरा डाला हुआ तो जीरे का कलर आ गया है पापड़ में। और इसे अब आप लोगों को फ्राई करके भी दिखा देती हूँ। तो ऑयल अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए इस पापड़ को फ्राई करने के लिए। और उसके बाद पापड़ को आप डालिए, कलछी से थोड़ा सा घुमा दीजिए और ये बढ़िया से जो है फूल करके रेडी हो गया है। काफ़ी बड़ा भी हो गया है साइज़ में, आप देख पा रहे हो, है ना। बहुत ही बढ़िया सा पापड़ बन करके रेडी। इस तरीके से आप अपने घर पे ट्राई ज़रूर करिएगा। उसके बाद मुझे comment करके comment बॉक्स में बताइएगा आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। मिलते हैं हम एक नई रेसिपी में। Bye guys.